आज की क्लास में हम लोग करेंगे अंग्रेजी बोलने की practice. देखो, कॉन्सेप्ट को समझना जितना जरूरी है, practice करना भी उतना ही जरूरी है। तो 100 वाक्य पढ़ेंगे अंग्रेजी बोलने के लिए। घर पर इस्तेमाल होने वाले वाक्य हैं तो आपको बहुत ज्यादा अजनबी जैसा तो लगेगा नहीं, क्योंकि बहुत ही कॉमन से सुने सुने से वाक्य होने वाले हैं। बस आपको इनको अंग्रेजी में अब बोलना शुरू करना है। क्लास को शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा ताकि आगे जो भी मैं क्लासेस लेकर के आऊं आपको टाइम पर उनके नोटिफिकेशंस मिलती रहें और आप आराम से क्लासेस को अटेंड करते रहें। क्लास को शुरू करते हैं। जब भी आप कुछ अग्री करें, सामने वाले ने कुछ बोला है आपको समझाने के लिए या कुछ समझाने का प्रयास किया है और आप समझ गए हैं, तो आप आई सी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? आई सी, है ना। देखो, I understand, I understood, ये जो है थोड़ा ज्यादा हो जाता है। कई बार आप बड़ा शब्द है करके आप बोल भी नहीं पाते, याद नहीं रहता। तो आई सी जो है आप इसको बोल करके काम चला सकते हैं। वही मौके पर ही कहेंगे on the spot, on the spot. घबराओ मत, don't panic, do not panic, दोनों चलेगा। आपको मैं कई बार बता चुकी हूं, डोंट और do not जो है दोनों एक ही चीजें हैं। Do not जो है वो जुड़ करके डोंट बनता है, या कह लीजिए डोंट जो है वो टूट करके do not बनता है। दोनों एक ही चीजें हैं, ठीक है। लिखने का तरीका, बोलने का तरीका बस थोड़ा सा अलग हो जाता है। मैं आपको जानता हूं, I know you. मैं आपको जानता हूं, I know you. और अगर कहना हो मैं आपको नहीं जानता हूं, तो यहाँ पर सिर्फ डोंट लगा दीजिएगा, I don't know you. यहाँ पर डोंट लग जाएगा तो I don't know you हो जाएगा। मुझसे बात करो, टॉक टू मी। मुझसे बात करो, टॉक टू मी। इसे सूखने दो, let it dry. इसे सूखने दो, let it dry. मेरा हाथ पकड़ो, होल्ड my hand. मेरा हाथ पकड़ो, होल्ड my hand. मुझे ऐसा लगता है, I think so. मुझे ऐसा लगता है, I think so. बहाने मत बनाओ, don't make excuses. बहाने मत बनाओ, don't make excuses. मुझे घर छोड़ दो, ड्रॉप मी होम। मुझे घर छोड़ दो, ड्रॉप मी होम। मुझे नींद आ रही है, I am getting sleepy. मुझे नींद आ रही है, I am getting sleepy. मुझे नहीं पता, I don't know या I have no idea, दोनों में से कोई भी बोल सकते हो। I don't know comparatively easy है याद रखना, बोलना, तो इसके साथ आप जा सकते हैं। मुझे नहीं मालूम, I don't know. कल मिलते हैं, सी you tomorrow. कल मिलते हैं, सी you tomorrow. मैं घर पर हूं, I am at home. मैं घर पर हूं, I am at home. क्या चल रहा है, व्हाट्स गोइंग ऑन। क्या चल रहा है, what's going on. Any problem, कोई समस्या है, एनी प्रॉब्लम, कोई समस्या है। लेकिन क्यों, बट why. लेकिन क्यों, बट why. फिर कब, then when. फिर कब, then when. वे पहुंच गए, दे अराइव्ड। वे पहुंच गए, दे अराइव्ड। कानाफूसी मत करो, don't whisper. कानाफूसी मत करो, don't whisper. आपकी बारी है, your turn. आपकी बारी, Your turn. मुझे माफ कर दो, फॉरगिव मी। मुझे माफ कर दो, फॉरगिव मी। मुझे अनुमति दो, अलाउ मी। मुझे अनुमति दे, अलाउ मी। ये सच है, दैट्स ट्रू। ये सच है, दैट्स ट्रू। बस बहुत हुआ, दैट्स इनफ। बस बहुत हुआ, दैट्स इनफ। ये स्पष्ट है, इट इज ऑब्वियस। यह स्पष्ट है, इट इज ऑब्वियस। तुम कहाँ थे, वेयर वर यू। तुम कहाँ थे, वेयर वर यू। आप कैसे हैं, हाउ आर यू। आप कैसे हैं, हाउ आर यू यहाँ पर जो है इस्तेमाल किया जाएगा। मैं परेशानी में हूँ, आई एम इन ट्रबल। मैं परेशानी में हूँ, आई एम इन ट्रबल। कृपया बैठ जाएं, प्लीज बी सीटेड। कृपया बैठ जाएं, प्लीज बी सीटेड। संपर्क में रहना, स्टे इन टच या कीप इन टच, दोनों में से आप कोई भी यूज कर सकते हो, ठीक है। स्टे इन टच या कीप इन टच, दोनों में से कोई भी चलेगा, कोई इशू नहीं है उसमें। कोई बात नहीं, नेवर माइंड। कोई बात नहीं, नेवर माइंड। उसे विदा करो, सी हिम ऑफ। उसे विदा करो, सी हिम ऑफ। मुझे देखने दो, लेट मी सी। मुझे देखने दो, लेट मी सी। मूर्ख मत बनो, डोंट बी सिली। मूर्ख मत बनो, डोंट बी सिली। बहुत देर हो चुकी है, इट इज टू लेट। बहुत देर हो चुकी है, इट इज टू लेट। तुम गलत हो, यू आर रॉन्ग। तुम गलत हो, यू आर रॉन्ग। वह ईमानदार है, ही इज ऑनेस्ट। वह ईमानदार है, ही इज ऑनेस्ट। शांति बनाए रखें, कीप काम। शांति बनाए रखें, कीप काम। मैं डरा हुआ हूं, आई एम स्केर्ड। मैं डरा हुआ हूं, आई एम स्केर्ड। क्या ये तुम्हारा है, इज इट योर्स। क्या ये तुम्हारा है, इज इट योर्स। क्या तुम पागल हो, आर यू मैड। क्या तुम पागल हो, आर यू मैड। आप वहां हैं, आर यू देयर। आप वहां हैं या क्या आप वहां हैं। देखो आप वहां हैं जब बोलोगे ना तो आपके टोन से पता चलेगा कि आप क्वेश्चन पूछ रहे हो। और क्या आप वहां हैं अगर आप यूज करोगे तो ये तो क्लियर ही है कि आप क्वेश्चन पूछ रहे हो, है ना। तो क्या आप वहां हैं, आर यू देयर। इसे सही करें, डू इट राइट। इसे सही करें, डू इट राइट। मैं सो नहीं सकता, आई कांट स्लीप। मैं सो नहीं सकता, आई कांट स्लीप। मैं समझता हूं, आई अंडरस्टैंड। मैं समझता हूं, आई अंडरस्टैंड। मुझे अकेला छोड़ दो, लीव मी अलोन। मुझे अकेला छोड़ दो, लीव मी अलोन। हरगिज नहीं, नॉट एट ऑल। हरगिज नहीं, not at all. Listen to me, मेरी बात सुनो, लिसन। बढ़ते हैं आगे। तुम भीग जाओगे, यू विल गेट वेट। इसमें समय लगेगा, इट विल टेक टाइम। अपने जूते उतार दो, टेक ऑफ योर शूज या टेक ऑफ द शूज। मुझे परेशान मत करो, डोंट डिस्टर्ब मी या do not disturb me. Don't और डू नॉट का कॉन्सेप्ट मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले एक्सप्लेन किया।
आपसे ये किसने कहा? Who told you this? आपसे ये किसने कहा? Who told you this? ऐसा कुछ नहीं है। There is nothing like that. ऐसा कुछ नहीं है। There is nothing like that. मुझे घर छोड़ दो। Drop me home. मुझे घर छोड़ दो। Drop me home. मुझे पहले से पता था। I knew this already. मुझे पहले से पता था। I knew this already. क्या ये भारी है? Is this heavy? क्या ये भारी है? Is this heavy? दूध उबल गया है। The milk has boiled. दूध उबल गया है। The milk has boiled. इसकी मरम्मत करवाएं। Get it repaired. इसकी मरम्मत करवाएं। Get it repaired. अब आप कैसा महसूस, अब आपको कैसा महसूस हो रहा है? How do you feel now? अब आपको कैसा महसूस हो रहा है? How do you feel now? तुम चिंतित क्यों हो? Why are you worried? तुम चिंतित क्यों हो? Why are you worried? मुझे हिचकी आ रही है। I am getting hiccups. I am getting hiccups. ये सब तुम्हारी गलती है। It is all your fault. ये सब तुम्हारी गलती है। It is all your fault. मुझे वापस कॉल करना। Call me back. मुझे वापस कॉल करना। Call me back. सभी डूब गए। All were drowned. सभी डूब गए। All were drowned. तुम जिद्दी हो। You are stubborn. तुम जिद्दी हो। You are stubborn. गांठ खोलो। Untie the knot. गांठ खोलो। गांठ होती है ना जो हम लोग, अ, दो हिस्सों को पिरो करके किसी चीज को लॉक करने के लिए बांधते हैं, है ना। तो गांठ खोलो। Untie the knot. तुम मोटे हो गए। You became fat. क्या आप पागल हो गए हैं? Have you gone nuts? क्या आप पागल हो गए हैं? Have you gone nuts? मुझे गलत मत समझो। Don't get me wrong. मुझे गलत मत समझो। Don't get me wrong. उसे बदनाम मत करो। Don't discredit him. उसे बदनाम मत करो। Don't discredit him. उसे चोट कैसे लगी? How did he get hurt? उसे चोट कैसे लगी? How did he get hurt? वो मेरी गलती थी। That was my mistake. वो मेरी गलती थी। That was my mistake. उसे बिस्तर से उतारो। Get him off the bed. उसे बिस्तर से उतारो। Get him off the bed. मुझे बहुत पसीना आ रहा है। I am sweating a lot. मुझे बहुत पसीना आ रहा है। I am sweating a lot. वह बहुत थका हुआ लग रहा है। He looks very tired. वो बहुत थका हुआ लग रहा है। He looks very tired. मुझसे बहस मत करो। Don't argue with me. मुझसे बहस मत करो। Don't argue with me. Argue जो वर्ड है वो यूज होता है जब आप किसी से बहस करते हैं ना, जैसे कई बार होता नहीं है कि किसी ने कुछ कहा, आपने फिर कुछ कहा, फिर उसने कुछ कहा, फिर उसके तर्क में आपने कुछ कहा, तर्क करना बेसिकली है ना, तो इसको अंग्रेजी में आर्ग्यू करना कहते हैं। कई बार होता है ऐसा होता है कि आर्ग्यूमेंट बढ़ते बढ़ते झगड़े में बदल जाता है ना, मतलब शुरुआत जो है छोटे से आर्ग्यूमेंट से हुई थी, पर फिर आप देखोगे कि वो जो है एंड अप हो गया किसमें, वो लड़ाई झगड़ा हो गया। तो इस वाली सिचुएशन को मतलब आर्ग्यू, यहीं से चीजें शुरू होती है। In fact most of the times लड़ाइयां जो हैं ऐसे ही <laughs> शुरू होती हैं। क्लास को आगे बढ़ाते हैं। टॉवल को मरोड़ दो, wring out the towel. Towel को मरोड़ दो, रिंग आउट द टॉवल। काश मैं वहां होता। अपनी पेंसिल को तेज करें, शार्पन योर पेंसिल। अपना हाथ बढ़ाएं, रेज योर हैंड्स। अपना हाथ बढ़ाएं, रेज योर हैंड्स। पंखा बंद करो, स्विच ऑफ द फैन। पंखा बंद करें, स्विच ऑफ द फैन। अपनी शर्ट अंदर खींचो, टक योर शर्ट इन। अपनी शर्ट अंदर खींचो, टक योर शर्ट इन। हमने तैरने का फैसला किया, we decided to swim. We decided to swim. अपनी आपको शर्ट सूट करता है, दिस शर्ट सूट्स यू। पर्दे खींचो, ड्रॉ दी कर्टन्स। पर्दे खींचो, ड्रॉ दी कर्टन्स। भोजन गरम करो, हीट अप द फूड। भोजन गरम करो, हीट अप द फूड। कौन चिल्ला रहा था? Who was yelling. कौन चिल्ला रहा था? Who was yelling. निर्दोष मत बनो, डोंट प्ले इनोसेंट। निर्दोष मत बनो, डोंट प्ले इनोसेंट। वो बहुत मेहनती है, he is very hard working, या उसको और बेटर वर्ड में कहना चाहें तो कहेंगे ही इज वेरी डिलीजेंट। दोनों में से कोई भी चलेगा, आपके कंफर्ट के हिसाब से आप इसको यूज कर सकते हैं। ये तुम्हारा भ्रम है, इट इज योर इल्यूजन। ठीक है, मैंने उसे बुरी तरह झिड़क दिया, I rebuked him badly. Rebuke का मतलब होता है ना किसी को ना तिरस्कार करके भगा देना, क्या जाओ यहाँ से हटो, है ना, इस तरीके से झिड़क देना बेसिकली किसी को, उसको रिब्यूक कहते हैं। तो मैंने उसे बुरी तरह झिड़क दिया, आई रिब्यूक्ड हिम बैडली। ये तुम्हारा भर भ्रम है, इट इज योर इल्यूजन। इल्यूजन का मतलब क्या होता है ना कि जो चीज नहीं है वो चीज आपको महसूस हो रही है या दिखाई दे रही है समवॉट, है ना, तो उसको कहते हैं इल्यूजन। जो चीज है भी नहीं वो दिख रही है या महसूस हो रही है, वो इल्यूजन कहलाती है। क्लियर हो गई बात? तो लीजिए भाई, ये थी आज की क्लास जहां पर हमने सीखे ऐसे वाक्य जो घर पे तो हम बोलते हैं पर अंग्रेजी बोलते वक्त जो हिचक आती है ना, वो इन्हीं वाक्यों के ट्रांसलेशन नहीं आने की वजह से हमें हो जाती है। तो आपको ये हिचकिचाहट नहीं होगी जब आप इन वाक्यों को अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे। क्लास कैसी लगी कमेंट करके मुझे जरूर बताना। क्लास अच्छी लगी है क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। साथ ही आपको अगर कोई कोर्स करनी है, जैसे बेसिक से प्रो Spoken English का कोर्स है, इंग्लिश राइटिंग का कोर्स है, ग्रामर का कोर्स है, इंग्लिश रीडिंग का कोर्स है, साथ ही ये सारी ई बुक्स हैं जो हमारी ऐप पर अवेलेबल हैं। हमारी ऐप का नाम है Sanreeti English Academy, जो कि गूगल प्ले स्टोर पर है। वहां पर जाइए गूगल प्ले स्टोर में, वहां पर आपको ये ऐप मिल जाएगी। डाउनलोड और इंस्टॉल कर लीजिएगा।
वहां पर आपको फ्री में और पेड में दोनों तरीके से कोर्सेज मिल जाएंगी। कोई दिक्कत होती है ऐप से संबंधित तो इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करके आप हमें बता सकते हैं कि हाँ हमें ये दिक्कत आ रही है। हमारी टेक्निकल टीम है वो उसको देख लेगी, आपकी हेल्प करेगी। इसके अलावा अगर आप ये ई बुक्स लेना चाहते हैं तो आप इस वेबसाइट से जाकर के ले सकते हैं। ये सारी ई बुक्स हैं, ठीक है। ई बुक्स का मतलब होता है पीडीएफ वाली किताबें। तो आप जब भी इन्हें लें आपको इनको डाउनलोड करना पड़ेगा, ये आपकी जिम्मेदारी होती है। सो प्लीज मेक श्योर कि आप इनको डाउनलोड करें। इसके अलावा व्हाट्सएप का ग्रुप, टेलीग्राम का चैनल जरूर आप ज्वाइन कर लें, ताकि रोज जो यूट्यूब पर क्लासेस आती हैं वो सीधे सीधे आपको आपके मोबाइल पर मिल जाती हैं और आप उनको अपने समय अनुसार, इच्छा अनुसार अटेंड करके अंग्रेजी बोलना सीख सकते हैं। तो आज की क्लास यहीं तक, मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching. Stay tuned to Sanreeti English Academy.